नमस्कार मैं मुस्कान कनोजिया और आप देख रहे हैं ACC News Today अधार कार्ड वर्तमान में हमारे लिए बहुत ही मैत्व पूर्ण दस्तावेस बन गया है ये ना केवल व्यक्तिगत वित्रन बलकि इसमें हमारी बैटरूम बायोमेट्रिक जानकारी भी है जैसे जैसे अधार कार्ड का मैत्व पढ़ रहा है वैसे वैसे इसका गरत उप्योग होने का खत्रा भी बढ़ता जा रहा है OTP भी बहुत ही मैत्व पूर्ण होता है इसको किसी के साथ शियर नहीं कर सकते आपकी जरा सी लापरवाई काफी महंगी साबित हो सकती है अधार कार्ड हर भारतिय के लिए जरूरी दस्तावेज है यह आमतोर पर किसी व्यक्ति की पहचान को सत्यापित करने के लिए कई सारवजनिक और नीजी सेवाओं में उप्योग किया जाता है सरकारी सेवाओं का लाप उठाने के लिए अधार कार्ट की आवशक्ता होती है बैंक खाता खोलने और नौकरी के लिए पंजीकरन करने सहित हर चीज के लिए अधार कार्ट नंबर की आवशक्ता होती है हाला कि अगर आपके अधार कार्ट की जानकारी लीग हो जाती है तो इसका इस्तिमाल आपके खिलाफ किया जा सकता है यदि आप अधार कार्ट का इस्तिमाल करते हैं और आपके मोबाइल पर OTP नहीं आ रहा है ऐसे में आपको सतर करहना चाहिए हो सकता है कि अधार काट का कोई गलत इस्तिमाल कर सकता है हर किसी के साथ शेयर ना करे OTP कई जगा अधार काट का उपयोग करते समय रजिस्टर मोबाइल नमबर पर OTP मिलता है उस OTP के जरिये ही आगे की प्रक्रिया शुरू की जाती है OTP बहुत ही महतुपुन होता है इसको हर किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते आपकी जरा सी लापरवाई काफी महंगी साबित हो सकती है अगर आप अधार काट का यूज कर रही है तो आपको OTP नहीं मिल रहा है तो आप अलर्ट हो जाईए आपको साथान होनी की जरूरत है क्योंकि आपको अधार का गलत उप्योग हो सकता है जो आगे जाकर आपको बहुत बड़ी मुसीबत में डाल सकता है ऐसे चेक करें अधार का गलत इस्तिमाल हो रहा है या नहीं सबसे पहले UIDAI की अधिकारिक वेबसाइट पर जाईए इसके बाद अधार सर्विस में जाकर अधार ऑथन्टिकेशन हिस्ट्री को चुने इसके बाद आपको अपना अधार नंबर और सिक्योर्टी कोड दर्श करें अब आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू से जनरेट OTP चुनना होगा OTP दर्श करने के बाद आप अपनी अधार ऑथन्टिकेशन हिस्ट्री देख पाएंगे ध्यान देने वाली बात यह है कि इस प्रोसेस का उप्योग तब ही किया जा सकता है जब आपका फोन नंबर आपके अधार कार्ट से जुड़ा हो आपका फोन नंबर आपके अधार से लिंक नहीं है तो आप UIDAI की Emergency Hotline 1947 पर कॉल करके शिकायत कर सकते हैं आप साहिता के लिए help at the rate uidai.government.in पर भी संपर्क कर सकते हैं